प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां हीराबेन का निधन, 100 साल की उम्र में अहमदाबाद के अस्पताल में ली अंतिम सांसें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां हीराबेन का निधन हो गया है। जानकारी के मुताबिक शुक्रवार की सुबह तीन बजकर तीस मिनट पर हीराबेन मोदी ने आखिरी सांसें ली है। बता दें, तबीयत खराब होने के बाद बुधवार की सुबह उन्हें अहमदाबाद के UN Mehta institute of cardiology and research centre में भर्ती कराया गया था। पीएम मोदी अहमदाबाद के लिए रवाना हो चुके हैं। वो आठ बजे वहां पहुंच चुके हैं। पीएम मोदी ने मां के निधन पर ट्वीट कर लिखा है, शानदार शताब्दी का ईश्वर चरणों में विराम। मां मैं मैंने हमेशा उस त्रिमूर्ति की अनुभूति की है जिसमें एक तपस्वी की यात्रा, निष्काम कर्मयोग का प्रतीक और मूल्यों के प्रति प्रतिबद्ध जीवन समाहित रहा है। मैं जब उनसे सौवें जन्मदिन पर मिला तो उन्होंने एक बात कही थी जो हमेशा याद रहती है, बुद्धि से काम लो, पवित्रता से जियो, यानी काम करो बुद्धि से और जीवन जियो शुद्धि से। बता दें, गांधीनगर शहर के पास रायसन गांव में हीराबेन पीएम मोदी के छोटे भाई पंकज मोदी के साथ रहती थी। प्रधानमंत्री नियमित रूप से वहां जाते थे और अपनी यात्राओं के बीच अपनी मां से मिलते थे। गुरुवार को भी अस्पताल ने एक बयान जारी कर कहा था कि हीराबेन मोदी की तबीयत ठीक हो रही है। सोमा भाई मोदी ने भी कहा था उनकी स्थिति में धीरे धीरे सुधार हो रहा है, वह आज काफ़ी बेहतर हैं। उन्होंने अपने हाथ पैर भी चलाए हैं। वहीं अस्पताल पहुंचे बीजेपी के दिग्गज नेताओं ने उनके एक से दो दिन में डिस्चार्ज होने की भी बात कही थी। पीएम मोदी बुधवार को दिल्ली से अहमदाबाद पहुंच चुके थे और अस्पताल जाकर मां का हालचाल भी जाना था। वह एक घंटे से अधिक समय तक अस्पताल में रहे। उन्होंने सिविल अस्पताल में डॉक्टरों से भी बात की थी। बता दें, पीएम मोदी के भाई प्रहलाद मोदी ने एक इंटरव्यू में बताया था कि मां हीराबा सभी तरह के घरेलू उपचार जानती थी। वडनगर के छोटे बच्चों और महिलाओं का इलाज करती थी। कई महिलाएं अपनी परेशानी दूसरों को बताने की बजाय हीराबा को बताती थी। मेरी मां जरूर अनपढ़ थी, लेकिन पूरा गांव उन्हें डॉक्टर कहता था। वहीं पीएम मोदी ने अपने ब्लॉग में लिखा था कि कैसे उनकी मां न केवल घर के सभी काम खुद करती थी, बल्कि परिवार पालने के लिए दूसरों के यहाँ काम भी करती थी। वह कुछ घरों में बर्तन धोती थी और घर के खर्चों को पूरा करने के लिए चरखा चलाने के लिए भी समय निकालती थी। बता दें, पीएम मोदी वडनगर के उस छोटे से घर को अक्सर याद करते थे जिसकी छत और दीवारें मिट्टी की थी, जहां वे अपने माता-पिता और भाई-बहनों के साथ रहते थे।
तो हमारा गुजारा करने के लिए वे अड़ोस पड़ोस के घरों में बर्तन साफ करना, पानी भरना, मजदूरी करना। आप कल्पना कर सकते हैं कि एक मां ने अपने बच्चों को बड़ा करने के लिए कितना कष्ट उठाया होगा।
ओ जीना जीना जीना।